Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज गाइज़ मैं आप लोगों के साथ में रिव्यू वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की है, एज आप मेरा ये पैक देख सकते हैं, इसकी अनबॉक्सिंग मैं कर चुकी हूँ। एंड ये है मेरी Oversized T-shirt जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। आप देख सकते हैं Oversized टी शर्ट्स के बहुत सारे ब्रांड्स आपको आजकल मार्केट में मिल जाएंगे एंड जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो मेंस हुए, वुमेंस हुए, मेंस हुए, <laughs> वुमेंस हुए, दोनों के ही आपको Oversized T शर्ट्स जो है वो मार्केट में मिल जाएंगे, एज वेल एज आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे। तो ये जो टी शर्ट है ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ की है गाइज़ अमेज़ोन से। एंड ये है मेरे पास में juneberry ब्रांड है जो कि आपको मिल जाएगा अमेज़ोन पर सर्च करने पर। इसके बहुत सारे टी शर्ट्स मैंने पहले भी मंगाए हुए हैं, जस्ट बिकॉज कि इनका जो क्लोथ मटेरियल है गाइज़ वो बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का है। एंड फिर ये वाली एक मैंने टी शर्ट देखी जो कि Oversized T-shirt थी, तो ये मैंने एक वहाँ से ऑर्डर की है और ये मैं टी शर्ट आपको दिखाती हूँ। बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में है गाइज़। प्रिंट की अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं बहुत ही प्रिटी सा ये वाइट एंड रेड का कॉम्बिनेशन है। समर्स में इस तरीके की थोड़ी वाइटिश टी शर्ट्स जो होती हैं वो अच्छा कूल लुक देती हैं आपको। तो ये इस तरीके की लूज़ फिट टी शर्ट्स होती हैं गाइज़। एंड ये आप इसका देख सकते हैं, इसकी स्लीव पर भी इस तरीके से ये प्रिंट बना हुआ है, तो काफ़ी ज़्यादा क्लासी कूल प्रिंट लगा मुझे ये। तो ये मैंने टी शर्ट ऑर्डर की है एंड वी नेक में है ये, तो वी नेक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि ऑलमोस्ट क्या होता है हमेशा वही गोल गले वाली टी शर्ट्स ही होती हैं, तो मुझे वी नेक में ये अच्छी लगी। इस तरीके से विनर 28 यहाँ पर मेंशन किया है एंड जो इसकी बैक साइड है वो प्लेन वाइट है। तो आजकल गाइज़ ये वाली जो टी शर्ट्स चल रही हैं ये आपको बैक साइड पे भी अच्छा वर्क मिल जाता है जब आप सर्च करेंगे। मैंने बहुत सारी वीडियोस जो है इससे पहले भी चैनल पर डाली हैं टी शर्ट्स के बारे में एंड Oversized के बारे में भी। तो अब इसके प्राइस की अगर मैं बात करूं तो इसे गाइज़ मैंने फोर ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में इसको मैंने परचेज़ किया है। क्लोथ मटेरियल की अगर मैं बात करूं, बहुत अच्छा क्लोथ मटेरियल है क्योंकि कॉटन में अगर हम बात करें, ये जो हॉजरी टाइप जो टी शर्ट वाला मटेरियल होता है वो कई बारी इतना ज़्यादा हल्का होता है। जैसे कि कुछ टी शर्ट्स गाइज मैंने मैक्स से ऑर्डर की थी क्योंकि आजकल मैक्स से भी आपको घर बैठे कपड़े मिल जाते हैं उनकी ऑनलाइन साइट से। तो वहाँ से जब मैंने टी शर्ट्स ऑर्डर की जो कि ऑलमोस्ट 400 एंड 450 या 500 के अराउंड में मतलब थे प्राइस, इसी तरीके से वेरिएशन था। तो उसका कपड़ा इतना ज़्यादा लाइट मटेरियल था वो कि 2-3 वॉश के बाद ही वो जो कपड़ा है वो इतना ज़्यादा झीना हो गया था, बिल्कुल हल्का, जो कि अच्छा नहीं लग रहा था। तो उसके बाद गाइज जब मैंने ये इससे juneberry की कॉफ़ी प्रिंट में भी आती है, एक आइसक्रीम वाले प्रिंट, मतलब बहुत अच्छे अच्छे प्रिंट्स वाली गाइज आपको वहाँ से टी शर्ट मिलेंगी। तो वो मैंने मंगाई तो उनके कपड़े जो हैं गाइज वो क्वालिटी बहुत अच्छी वाली है, ये आप देखिए।
तो अगर आप क्वालिटी मटेरियल चाहते हैं, साथ ही साथ प्रिंट वाइज भी, क्योंकि प्रिंट बिल्कुल भी इस तरीके के नहीं है जो कि वॉश करने से आपके हट जाएं, बिल्कुल भी नहीं गए। जब टी शर्ट आपकी बिल्कुल आपको थ्रो अवे करनी होगी तब तक भी ये प्रिंट्स इसके बिल्कुल साथ में ही रहते हैं। एंड कलर कॉम्बिनेशन मुझे इनके बहुत ज़्यादा पसंद है। बट मैं साइज़ की अगर बात करूँ तो ये वाला जो साइज़ है ये मेरे लिए बड़ा आ गया है, क्योंकि मैं घर में पहनने के लिए जो टी शर्ट्स ऑलवेज़ यूज़ जो हम मतलब प्रेफर करते हैं वो यही करते हैं, थोड़ी सी लूज़ होनी चाहिए। तो मैंने उसी हिसाब से इसको डबल एक्सएल में मंगाया, बट ये बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है मेरे लिए टी शर्ट, तो मुझे इसको रिटर्न करके मुझे इसका एक्सेल साइज़ जो है वो मंगाना है। बट सेम ही टी शर्ट मुझे चाहिए और मैंने वहाँ पर देख लिया है तो ये सारे ही साइजेस में आपको मिल जाएगी, एक्स्ट्रा स्मॉल से लेकर के आपको डबल एक्सएल तक मिल जा रही है, तो आप वहाँ से जाके ले सकते हैं। बट मैं यही आपको सजेस्ट करूँगी कि जब आप मंगाएं तो अपने से एक साइज़ छोटा ही मंगाएं, क्योंकि ये Oversized T-shirts हैं, मीन्स जो साइज़ होता है उससे ओवर ही साइज़ होता है इनका। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे बड़ी लगी, बट बहुत प्रेटी टी शर्ट है गाइस, समर्स के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है। I hope कि मेरा ये रिव्यू आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना गाइस बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you, bye bye.